हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे एक छोटे से टॉपिक के ऊपर जो कि होगा आपका कर्म। ठीक है, गीता जी में लिखा है कि कर्मण्याधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन। हे प्राणी, तो कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। लेकिन हम फल की चिंता पहले करते हैं। अब क्या होता है कि जब हम छोटे बच्चे थे तो आपने देखा होगा कि हम खेलते फिरते थे, कोई टेंशन नहीं रहती थी। हमारे घर वालों को भी कोई, जैसे अभी ये बच्चे खेल रहे हैं, बाहर खेल रहे हैं तो वाह खेलने दो। जब जब कब बुलाया जाता था इनको, जब खाने का टाइम होता था, है ना, तो वो उस समय भी पकड़ पकड़ के लाना पड़ता था, ज़बरदस्ती फटाफट खाना खा के फिर भागते थे अपन, और एक परसेंट भी नहीं सोचते थे हम, है ना। रात को जब बिस्तर पे जाते थे तो यूँ करते थे, इतनी देर नींद आ जाती थी। आज स्थिति तो यूँ तो ठीक, पर यूँ पर आगे पीछे चारे बिस्तर पे आदमी चारों तरफ घूम जाता है, है ना, फिर भी उसको नींद नहीं आती है। क्यों? क्योंकि अब हमारे तर्क वितर्क करने की जो क्षमता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। मतलब जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है तो वो तर्क वितर्क करने लगता है। और जब हम छोटे थे, अब आप विचार करो कि जब आप छोटे थे तो आप कोई चिंता नहीं करते थे, लेकिन फिर भी आपका सब काम हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? आपका समय पे आपको खाना खिलाया गया, ऐसे पकड़ के खाना खा, बोले नहीं खाऊँ, खाना खा, पकड़ के खिलाया गया, है ना। ईश्वर सब व्यवस्था करता है, लेकिन जब इंसान बड़ा होता है तो उसका उसका कहीं ना कहीं विश्वास कम होता है और उसको ऐसा लगता है कि यार मेरा क्या होगा। जबकि एक बात बताओ कि जब हम छोटे थे तो सब काम हो रहा था, नीला नीलाए परिवार घर वाले नीला देते थे, कोई टेंशन ही नहीं अपने को, खिला देते थे, हैं, कपड़े ला के पहना देते थे। क्यों? क्योंकि हम भरोसे थे। लेकिन अब भरोसा कम हो गया, इस वजह से तनाव ज़्यादा होता है, है ना। तो अब होता क्या है कि देखिए, ऊपर वाले पे भरोसा रखिए, सब बढ़िया होगा। आज के इस वीडियो में वैसे तो मैं बात करने वाला हूँ कर्म के बारे में। आपने देखा होगा कई सारे लोग जो होते हैं वो काम गलत करते हैं, लेकिन उनको उनके पास बहुत कुछ पैसा होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, है ना। जैसे जो अच्छा काम कर रहा है उसके पास है वो ठीक है, वो चीज़ समझ में आती है कि हाँ बढ़िया काम कर रहा है। लेकिन कुछ लोग ऐसे जो इतने गंदे काम करते हैं, फिर उसके बावजूद उनके पास इतना पैसा, सब कुछ, धन संपत्ति, वैभव, और अपन इतना बढ़िया काम कर रहे हैं फिर भी अपने पास कुछ नहीं है। सब फालतू की बातें हैं, अच्छे काम बुरे काम कुछ नहीं होते हैं। तो ये चीज़ हमारे दिमाग में आती है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जो कर्म होते हैं ना वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका संचित कर्म, जिसको स्टोर्ड कर्म बोलते हैं, संचित कर्म। एक होता है आपका प्रारब्ध कर्म। बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं सर ये प्रारब्ध क्या होता है, आज पता चलेगा। और एक होता है क्रियमाण कर्म। ये तीन प्रकार के कर्म होते हैं। अब अभी आप किसी व्यक्ति को देख रहे हैं, वो बहुत गलत गलत काम कर रहा है, लेकिन उसके पास में घर है, गाड़ी है, पैसा है, सब कुछ है उसके पास, किसी चीज़ की कमी नहीं है। तो ये जो अभी आप देख रहे हैं ये उसके संचित कर्म का एक भाग है जो कि वो प्रारब्ध के रूप में भोग रहा है। समझ गए? कुछ लोग आपने देखे होंगे कि बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन उनके जीवन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आती है, कहीं ना कहीं दुख आता है, तो वो उनके संचित कर्म का भाग है जो कि वो अभी भोग रहे हैं। और जो आप अभी इसके लेटेस्ट कर्म देख रहे हैं, इस ये जो कर्म है ये संचित होते हैं, ये स्टोर होते हैं। ऐसा थोड़ी कि हाथों हाथ हिसाब थोड़ी होता है भैया, हिसाब करने में टाइम लगता है। अभी आप पहले कर्म कर लो, फिर आपका हिसाब देखेंगे। आपने अगर किसी की एक लात की मारी तो वो लात आपको पड़नी है, वापस पड़ेगी, आप चिंता मत करो, बस इंतजार करो उस समय का। तो क्या एक बात बताओ, जैसे आप जो है ऐसे बाइक से जा रहे हैं और रास्ते में आपने आपको एक कुत्ता दिखा, ठीक है, तो एक बात बताओ कि आपने उस कुत्ते के लात की मारी, वो कुत्ता जाके दूर गिर गया, तो क्या एट दैट टाइम वो कुत्ता भी आके आपको लात मारेगा? बताओ आप कि रुक जा दो मिनट में लात मार दूं, नहीं मारेगा, वो तो बेचारा गिर गया और आप हंस दिए और आप चले गए। अब वो जो लात है उसका जब हिसाब होगा तो वो हो सकता है कि महीने भर बाद, है ना, आप जो है कहीं जा रहे हैं और किसी के आपने ऐसे गाड़ी, दूसरे की गाड़ी कैसे ठोक दी और पता चला कि वहाँ पे दो चार लोग आ गए और एक आदमी ने आपकी एक लात की रख दी और आपको पता ही नहीं चला कौन था, समझ गए। तो ये एक महीने बाद हिसाब हो गया, कई बार साल भर बाद हिसाब होता है, है ना, दो साल बाद बाद हिसाब होता है। कई बार ऐसा होता है कि भैया हमारा कि यार मेरा मोबाइल गिर गया यार, तो ये मोबाइल गिर गया तो ये आपने कहीं से कुछ ऐसा पैसा दस साल पहले, सौ साल पहले, हज़ार साल पहले किसी का लिया होगा और दिया नहीं होगा, तो वो चीज़ घूम गई, समझ गए आप। तो ये सब प्लानिंग चल रही है, योजना चल रही है। तो अब मैं आपको यहाँ बताता हूँ कि अभी जो आप देख रहे हैं, है ना, उस व्यक्ति के कर्म, तो ये सारे तो स्टोर्ड होंगे। अभी जो ये गलत काम कर रहा है ना, जो आप देख रहे हैं कि काम तो गलत कर रहा है लेकिन अच्छा हो रहा है, हाथों हाथ चीज़ें थोड़ी होती है, समय लगता है। कोई व्यक्ति है और वो जो है उसके माँ बाप को बड़ा परेशान कर रहा है, बड़ा दुख दे रहा है, तो हाथों हाथ उसको उसके बच्चे दुख दे देंगे क्या? बच्चे है ही नहीं, दुख कहाँ से देंगे? और बच्चे है भी सही, तो अभी वो छोटे हैं, वो देंगे, समय आने पर देंगे, ठीक है। तो समय लगता है ना, कितना समय लगता है, दस साल, बीस साल, तीस साल। तो अभी जो भी आप कर रहे हैं, अभी जो मैं कर्म कर रहा हूँ, मान लो अभी जो भी मेरा कर्म है, ये सारा स्टोर हो रहा है। और अभी जो मुझे मिल रहा है ये तो मेरा पुराना, मैंने हो सकता है दस साल पहले कुछ अच्छा काम करा हो, सौ साल पहले कराओ, हज़ार साल पहले कराओ। अब आप बोलेंगे हैं हज़ार साल पहले, आपकी उम्र इतनी है। ये शरीर की उम्र अलग होती है, आत्मा की उम्र अलग होती है, समझ गए। शरीर से नहीं गिना जाता है, आत्मा से गिना जाता है। ये तो जैसे अपन वस्त्र बदलते हैं, आज मैंने ब्लू कलर का शर्ट पहन लिया, कल मैं पिंक कलर का पहन लूँगा, परसों रेड पहनूंगा, तो ऐसे शर्ट बदल रहा हूँ, इंसान तो वही हूँ, है तो श्याम सर ही ना। तो उसी प्रकार से शरीर बदल रहे हैं लेकिन आत्मा तो वही है, तो आत्मा का हिसाब होता है। तो अभी जो आप देख रहे हैं ना, वो सब उसके संचित कर्म है जिसका फल उसे मिल रहा है। और अभी जो प्रारब्ध कर्म वो होते हैं, मतलब ये प्रारब्ध है, समझ गए आप। मतलब अभी जो कर्म, सॉरी मैंने शायद बीच में बता दिया था कि अभी जो कर रहा हूँ वो प्रारब्ध है, अभी जो कर रहा हूँ उसको बोलते हैं क्रियमाण कर्म, समझ गए। मतलब अभी जो आप कर रहे हैं वो क्रियमाण कर्म है, वो मैं अभी कर रहा हूँ। ये सारे क्रियमाण कर्म जाके होंगे पहले स्टोर, संचित, स्टोर हो रहे हैं एक बक्से में, मतलब पैक हो रहे हैं। इसके बाद में इसका जो आपको फल मिलेगा उसको बोलते हैं प्रारब्ध कर्म।
बात समझ में आई? इससे ये बात सीखने को मिलती है कि जिस भी समय हम अवेयर रहें, जैसे मैं अभी अवेयर हूँ, ठीक है, और कहीं ऐसा हो रहा है कि भैया कि मैं पताशे खाने गया, फॉर एक छोटा सा एग्जांपल, मैं वहाँ पे गया, ठीक है, और मैंने उससे दस रुपये के पताशे खा लिए खा लिए, और उसके बाद में मान लो उसे ध्यान ही नहीं है पैसे की, और मैंने देखा, मैंने कहा इसको तो पता ही नहीं है, देखिए इसको लग रहा है कि दे दिए दिखे, और अपन वहाँ से निकल गए। तो उसी टाइम पे आपको एक एक अवेयरनेस आनी चाहिए कि यार इसके दस रुपये जो है ना, ये मुझे बाद में पचास देने पड़ेंगे, आज नहीं तो कल, है ना। तो उसी टाइम पे उसके दस रुपये ले भी यार तेरे दस रुपये। तो आप, आपका जो वो कर्म होगा उस समय का, वो अच्छा स्टोर होगा, समझ गए, वो गलत स्टोर नहीं होगा। नहीं तो अभी भले आप मान लो किसी से पढ़े, जैसे मेरे से ही पढ़, पढ़े मान लो, पढ़े और आपने देखा कि यार पैसे सर को बोला था मैंने कि पाँच दिन बाद दे दूंगा, और सर को तो ध्यान ही नहीं है। देखो सर के पास तो पैसा आ जाएगा, चिंता ही मत करो, आप नहीं दोगे तो मेरे, मेरी मेहनत का पैसा है तो वो मुझे कहीं से भी मिल जाएगा, लेकिन वो आपके पास से भी फिर जाना है, वो तय है, कहीं नहीं जाएगा, और वो ब्याज के साथ जाता है। तो इसलिए जब हम अवेयर हों तो उस समय हमारे दिमाग में ये होना चाहिए कि यार मैं कोई भी गलत काम नहीं करूं, क्योंकि मैं जो भी अभी काम कर रहा हूं वो सारा का सारा स्टोर होना है और मैं अभी उससे बच जाऊंगा, है ना। यही तो पिक्चर चल रही है, लोग समझ नहीं पा रहे हैं। मैं अभी उससे बच जाऊंगा, लेकिन वो कि वो चीज़ सेम मेरे साथ में फिर होनी है। कई सारे लोग आपने देखे होंगे जिनके माँ बाप रहते हैं, वो वो कहीं जैसे अकेले में पड़े हैं, इन्हें खाने खाने की बेचारे की दिक्कत है उनके, हैं। फिर उनसे पूछा यार तुम्हारे मम्मी पापा वहाँ पे, अरे बोले वो तो ऐसे ही हैं, वो ऐसे ही हैं, पर आपका धर्म कर्म क्या बनता है? आपका धर्म तो ये बनता है ना कि वो जैसे भी हैं आपके माता पिता, आपको उनकी सेवा करनी चाहिए। लोग अरे वो तो बेकार है, नहीं वो तो गाली गलौज करते हैं, वो तो ये करते हैं, वो बात ठीक है अपनी जगह, लेकिन जो आपका कर्म है वो तो आपको करना पड़ेगा। तो अपना जो कर्म है वो कैसा करना है आपको, क्रियमाण कर्म जो अभी होगा वो सारा जाके स्टोर होगा और वो आपका प्रारब्ध बन के फिर आप उसको भोगोगे। ये लॉजिक, ये सीक्वेंस चल रहा है, समझ गए? साइकोलॉजी को समझो। तो इसलिए बस बात कहने का मतलब ये है कि जब भी आप अवेयर रहें तो ये ध्यान रहे कि मेरे हाथ से किसी का मन, मेरे हाथ से कोई गलत काम नहीं हो, मेरे, मेरी वाणी से किसी के मन, किसी का मन नहीं दुखे, क्योंकि जब किसी का मन दुखेगा आपकी वाणी से तो ये फैक्ट है कि कोई आगे व्यक्ति कोई ऐसी बात बोलेगा जिससे आपका मन दुखेगा, फिर आप बोलेंगे मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा था इसको, आपने इसको नहीं कहा था, दूसरे को तो कहा था, बस तो फिर है तो सब भगवान के रूप, किसी न किसी तरीके से आपको आके परेशान करेंगे। और जब आप किसी का मन खुश करेंगे तो लोग आपका मन खुश करेंगे, जैसा देंगे वैसा मिलेगा, गिव एंड टेक, समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, है ना। तो आज के बाद ध्यान रखिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि कमेंट करेंगे तो मैं आपको ब्लेजिंग दूंगा, भगवान आपका भला करेगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, हम लोग पंद्रह हज़ार के करीब पहुंचने वाले हैं, तो जो लोग जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो एक अच्छा कर्म करें, सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें और पंद्रह हज़ार तक पहुंचाएं। आपका ही काम है ये, ठीक है। मैं भी आपके लिए काम कर रहा हूँ, आपको मेरे लिए करना पड़ेगा। Give and take. Okay, thank you so much.